नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बिहार के 24 सीटों पर होने वाले बिहार विधान परिषद के चुनाव को लेकर बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर भाजपा ने कुल अपने 12 प्रत्याशियों पर मुहर लगा दी है। आपको बता दें कि गत 2 मार्च को भारत निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से बिहार में होने वाले 24 सीटों पर बिहार विधान परिषद के चुनावी तारीखों का ऐलान कर दिया था, जिसके बाद 9 मार्च से 16 मार्च के बीच एमएलसी चुनाव के नामांकन की प्रक्रिया भी चल रही है। साथ ही साथ अब आज भाजपा ने 12 प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है। कौन-कौन से वो 12 प्रत्याशी है, किन लोगों को किन सीटों से जगह दी गई है भाजपा की तरफ से, लिस्ट कुछ इस प्रकार है। आपको बता दें कि औरंगाबाद से दिलीप कुमार सिंह को भाजपा की तरफ से टिकट दिया गया है। रोहतास एवं कैमूर से संतोष सिंह को जगह मिली है। सारण से धर्मेंद्र कुमार सिंह है, सिवान से मनोज कुमार सिंह, गोपालगंज से राजीव कुमार, पूर्वी चंपारण से राजेश कुमार उर्फ बबलू गुप्ता, दरभंगा से सुनील चौधरी, समस्तीपुर से तरुण कुमार जो कि स्वर्गीय हरिनारायण चौधरी के पुत्र हैं। बेगूसराय और खगड़िया की बात करें तो यहां से रजनीश कुमार को टिकट दिया गया है। सहरसा, मधेपुरा और सुपौल से श्रीमती नूतन सिंह को टिकट मिला है। पूर्णिया, अररिया और किशनगंज से दिलीप जायसवाल खड़े हो रहे हैं, तो कटिहार से अशोक अग्रवाल को भाजपा की तरफ से टिकट दिया गया है। भाजपा ने अपने 12 प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है। इन 12 नामों पर भाजपा की तरफ से मोहर लग गई है। लगातार ये खबरें निकल कर आ रही थी कि सच्चिदानंद राय को भाजपा की तरफ से सारण से टिकट मिल सकता है, लेकिन आखिरकार ऐसा नहीं हुआ। भाजपा ने उनका टिकट काट दिया है और अब जो 12 प्रत्याशी हैं उनका नाम भाजपा की तरफ से फाइनल हो चुका है। एक तरफ आपको बता दें कि जहां बिहार एनडीए के बीच गठबंधन के तौर पर बिहार एमएलसी चुनाव लड़ा जा रहा है, दोनों पार्टियों के बीच सीटों का बंटवारा हो चुका है। अब प्रत्याशियों का नाम भी एक एक करके निकलकर तमाम पार्टियों की तरफ से सामने आ रहा है। भाजपा ने आज 12 प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी है, तो वहीं दूसरी तरफ बिहार एमएलसी चुनाव को लेकर बिहार के महागठबंधन यानी कांग्रेस और राजद के बीच काफी फूट देखने को मिल रही है। दोनों की राहें एमएलसी चुनाव को लेकर अलग हो चुकी है। कांग्रेस और राजद अलग अलग होकर अपने प्रत्याशियों को मैदान में उतार रहा है, तो वहीं अब दूसरी तरफ नामांकन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। तमाम पार्टियों के जो प्रत्याशी है वो चुनावी मैदान में है। आने वाले 16 मार्च तक नामांकन की प्रक्रिया चलेगी, जिसके बाद 4 अप्रैल को मतदान होना है। 7 अप्रैल को बिहार एमएलसी चुनाव के रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे। अब जाकर बिहार की 24 सीटों पर बिहार विधान परिषद के चुनाव हो रहे हैं। लंबे इंतजार के बाद ये चुनाव अप्रैल महीने में कराया जा रहा है। आपको यह भी बता दें कि पिछले साल यानी साल की जुलाई महीने में ही एमएलसीओ का जो है वो कार्यकाल खत्म हो गया था, लेकिन पंचायत चुनाव में हुई देरी के कारण इस चुनाव को कई बार स्थगित किया गया। लेकिन अब 4 अप्रैल को मतदान होना है, जिसके लिए भाजपा की तरफ से जो List है 12 प्रत्याशियों की वो सामने आ चुकी है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।